हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with engineer Suhail मंजिल तक सफर में। दोस्तों आज आपके लिए एक बहुत ही शानदार वीडियो लेकर आया हूं, जो है आपकी CTET 2023 के ऊपर। काफ़ी सारे बच्चों को डाउट रहता है लास्ट में जाकर कि CTET में कैसे हम लोग बेहतरीन नंबर से पास कर सकते हैं, और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो यकीनन छः या सात दिन ही पढ़ते होंगे CTET EXAM के लिए। तो उन सभी के लिए और जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं वो अपने नंबर को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, मतलब 125 से लेकर कैसे 140 तक का सफ़र तय कर सकते हैं, वो सब कुछ दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। और ये भी दोस्तों जानेंगे कि इसको जो बच्चे क्लियर नहीं कर पा रहे हैं एक दो या तीन नंबर से जो हर बार रह जाते हैं, वो इस एग्जाम को कैसे क्लियर करेंगे। कुछ बेहतरीन सी चीज़ें आप सभी लोगों के साथ साझा करूंगा, जो क्या होने वाली हैं कि CTET पास करने के पांच मूल मंत्र आपको मैं बताऊंगा कौन से हैं और क्या टैग वर्ड हैं, इनका क्या यूज है, कैसे एग्जाम में लगाकर इन्हें हम पास होते हैं और आपका सिलेबस क्या है वो भी मैंने लिखा है। तो सब कुछ दोस्तों डिटेल में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिखा है यहाँ पर CTET पास करने के पांच मूल मंत्र आपके क्या होने वाले हैं। तो आप सभी को पता है कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, CTET की। इस एग्जाम को देने के बाद आप किस एग्जाम में बैठेंगे, भाई सुपर टेट है या आपका डी ट्रिपल एस बी है या फिर के बी एस है, इन सभी एग्जाम में आप लोग बैठेंगे इस एग्जाम को क्लियर करने के बाद, क्योंकि CTET आपका क्या है, स्टेट लेवल का है मेरे भाई, जबकि यूपी टेट है आपका, हरियाणा टेट है, ये आपके स्टेट लेवल के होते हैं। तो CTET में मतलब जिसने भी CTET पास किया वो हर एक वैकेंसी में बैठ पाएगा, चाहे वो आपकी यूपी की हो, चाहे स्टेट की हो, चाहे के बी एस हो, चाहे आपकी सुपर टेट हो, सभी परीक्षाओं में वो बैठ पाता है। ठीक है, तो ऐसे में हम लोग जहां पर हमारी बच्चों को हम पढ़ाते हैं तो वहां पर पीआरटी में बच्चे आपके कैसे होते हैं, छोटे छोटे बच्चे आपके होते हैं, NC, KG, first class, second class, third class, ये सारे सब बच्चे आपको देखने को मिलते हैं जब आप वहां पर पोस्टेड होते हैं और आप वहां पर जब टीचिंग करने के लिए जाते हैं। ठीक है, तो आपको किन किन बातों पर याद ध्यान रखना है वो आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला पॉइंट मैंने लिखा है कि बच्चों को रिस्पेक्ट देना है। ठीक है, बच्चों को क्या देनी है भैया, रिस्पेक्ट देनी है। ये सबसे बड़ा पॉइंट है जो आपके CTET में दोस्तों आपको पास करवाएगा, बहुत अच्छे नंबर दोस्तों आपके ये गिरो करवाएगा। बच्चों को क्या करनी है भाई, रिस्पेक्ट देनी है। ठीक है, बच्चों को क्या करनी है भाई, रिस्पेक्ट देनी है। पहले, बाद में आपकी रिस्पेक्ट, पहले बच्चों को आपको रिस्पेक्ट करनी है, बाद में आपके लिए देखा जाएगा क्या है क्या नहीं है, लेकिन पहले बच्चों को आपको रिस्पेक्ट देनी है। ठीक है, उसके बाद क्या है भाई, बच्चों को मारना या कूटना बिल्कुल नहीं है। अगर किसी भी ऑप्शन में कोई भी क्वेश्चन है आपका लिखा हुआ और उसमें दोस्तों किसी भी क्वेश्चन में, ठीक है, किसी भी क्वेश्चन में मान लो कुछ भी क्वेश्चन लिखा है और यहाँ पर ऑप्शन में दिया है कि बच्चों को मारना कूटना चाहिए, बच्चा अगर नहीं समझ रहा है तो उसको दंड देना चाहिए, अगर ऐसा कुछ आपको ऑप्शन में दिखता है तो बिल्कुल गलत ऑप्शन आपका वो होगा। बच्चों को दंड भी नहीं देना है, बच्चों को मारना बिल्कुल नहीं है, बच्चों को सजा नहीं देनी है, बच्चों को कभी भी मेरे भाई क्या करना है आपको, दंड वगैरह बच्चों को कभी नहीं देना है। अगर ऐसा किसी भी ऑप्शन में आपको देखने को मिलता है तो वो ऑप्शन आप बिल्कुल गलत कर देंगे, ठीक है, कोई भी संशय वाली बात उसमें आपकी नहीं होगी, ठीक है। तीसरा है कि बच्चों को कुछ भी रटाना नहीं है, बच्चे को कुछ भी हमें जो है रटाना नहीं है किताबी भाषा से। बच्चों को एक सामाजिक तौर पर एक समाज से एक एटमॉस्फेयर क्रिएट कर कर बच्चों को चीज़ों को समझाना है। जैसे बच्चा कोई छोटा होता है, ठीक है, जैसा मान लीजिए अगर कोई हमारी ही बेटी है, ठीक है, छोटी है, अब पहले हम उसे जब कैट दिखाते हैं तो उसे ये नहीं पता होता है कि ये कैट है, ठीक है, वो क्या बोलती है, वो बोलती है म्याऊं, ठीक है, क्या बोलती है, म्याऊं बोलती है। उसके लिए मतलब एक हम इस तरीके से बताएं कि एक फिगर के तरीके से उसको समझाया जाता है, एक बाहर की दुनिया से रिलेट कर कर चीज़ों को समझाया जाता है। तो बच्चा पहले सीखता है म्याऊं, थोड़ा सा बड़ा होता है तब वो सीखता है कैट, कैट मतलब बिल्ली। तो पहले क्या उसको याद है, म्याऊं याद है। तो मतलब बच्चों को ऐसे ही चीज़ों को रटाना नहीं है, बच्चों को चीज़ों को क्या है समझाना है। एक टाइम के चलते अपने आप चीज़ें बच्चों को समझ में आने लगती हैं अपने आप, ठीक है। तो बच्चों को रटाना वटाना कुछ भी नहीं है, उसके चक्कर में फिर आप क्या देंगे, दंड देंगे, मारेंगे, तो वो चीज़ बिल्कुल गलत होगी। क्लियर है। अच्छा, एक चीज़ और आती है कि सर ऑप्शन देख के हम कैसे पता लगें कि कैसे ठीक हो सकता है। देखिए ऑप्शन अगर आपका बड़ा है, ठीक है, और उसमें कोई भी पॉजिटिव बात कही गई है, जैसे कोई भी ऑप्शन है, जैसे इसमें दिया कि बच्चे को पढ़ने में दिल नहीं लग रहा है तो क्या करें, मैं अपनी तरफ से बना रहा हूं, ठीक है, तो उसमें ऑप्शन में दे रखा है आपको कि बच्चों को हमें मोटिवेट करना चाहिए, ठीक है, ये ऑप्शन होगा, ये बच्चों को ठीक से व्याकरण के तरीके से समझाना चाहिए, ठीक है। तो इनमें से क्या होगा, इनमें से होगा कि बच्चों को ठीक से क्या करना चाहिए भाई, बच्चों को ठीक से मोटिवेट करना चाहिए। अभी हम बड़े बच्चे भी जो होते हैं कॉम्पिटिटिव, जैसे आप सभी लोग हैं, तो आपको भी तो मोटिवेशन की जरूरत होती है। कभी-कभी आप लोग कहते हैं कि सर आपकी वीडियो देख के मोटिवेशन आ गया, पढ़ने में दिल लग गया। जब आपको इतने बड़े होके भी मोटिवेशन की जरूरत है तो आप सोच सकते हैं कि फर्स्ट सेकंड क्लास के, एनसी क्लास के बच्चों को मोटिवेशन कितना ज़्यादा मिलता होगा। तो मोटिवेशन वाले शब्द तो आपका राइट होंगे ही होंगे, ठीक है। तो टैग वर्ड की अगर हम बात करते हैं कि टैग वर्ड से आप कैसे क्लैरिफाई करेंगे कि आपका कौन सा ऑप्शन सही है, तो टैग वर्ड को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक है आपका पॉजिटिव टैग वर्ड और दूसरा क्या है आपका निगेटिव टैग वर्ड, ठीक है। पॉजिटिव टैग वर्ड में क्या है, जैसे आपके ये चीजें हैं, अगर आपको ये कहीं भी दिखती हैं आपके ऑप्शन में तो आपका राइट आंसर इसी का ऑप्शन वाला ही होगा। जैसे क्या है प्रोत्साहन, बच्चे को अगर कहीं भी ऑप्शन में मोटिवेशन की बात कही जा रही है, बच्चे के लिए मोटिवेट या प्रोत्साहित कर रहा है, जैसे मान लीजिए क्लास में चार बच्चे हैं, ठीक है, या क्लास में दस बच्चे हैं मैंने मान लिया, ठीक है। अब एक बच्चा है जिसका नाम है सोनू, ठीक है, क्लास में कितने बच्चे हैं, दस बच्चे हैं, एक बच्चे का नाम है सोनू। अब सोनू पढ़ने में बहुत अच्छा है, बहुत शानदार है, क्लासेस भी रोज करने आता है, स्कूल रोज आता है। अब किसी दिन स्कूल वो नहीं आया तो टीचर क्या करेगा, टीचर उसके परिवार वालों से शिकायत करेगा कि आपका बच्चा स्कूल नहीं आया है, स्कूल भेजा करिए, ऐसा या वैसा, या क्लास में बैठे उन बच्चों से पूछेगा कि सोनू स्कूल क्यों नहीं आया, या वो इसके पीछे का कारण जानने की कोशिश करेगा कि सोनू स्कूल रोज आता था लेकिन आज स्कूल क्यों नहीं आया। तो जाहिर सी बात है ना तो वो उसके माता पिता से शिकायत करेगा, ना बच्चों से इतने ज़्यादा पूछेगा कि स्कूल क्यों नहीं आया। टीचर खुद उसकी कारण जानेगा कि सोनू रोज स्कूल आता था, आज ऐसा क्या हुआ जो स्कूल नहीं आया। तो टीचर क्या करेगा, उसके पीछे का क्या जानेगा भाई, कारण ढूंढेगा, ठीक है। यहाँ पर लिख सकते हैं कारण, ठीक है, क्या है कारण। तो टीचर क्या करेगा, कारण ढूंढेगा कि आखिर आजकल वो स्कूल आया क्यों नहीं। तो ये सभी आपके पॉजिटिव टैग वर्ड हैं। अगर आपको ये कहीं भी ऑप्शन में दिखते हैं तो आपका यही ऑप्शन राइट होता है, ठीक है। जैसे क्या है, प्रोत्साहन जिसे बोलते हैं हम लोग मोटिवेशन, क्रिएटिविटी जिसे बोलते हैं सृजनात्मकता, ठीक है। बच्चों में क्रिएटिविटी करवाएं, जैसे बच्चों में गेम वगैरह होते हैं क्लासेस में, ठीक है, छोटे बच्चे गेम खेलते हैं तो बच्चों को गेम वगैरह भी खूब खिलवाएं। जैसे आजकल तो बहुत अच्छे स्कूल हो गए हैं, स्कूलों में झूले वगैरह हैं, एकदम पार्क वगैरह हैं, बहुत बढ़िया व्यवस्था आजकल स्कूलों में हो गई है। तो क्रिएटिविटी बच्चों में बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। क्रिएटिविटी से ही माइंड माइंड आपका सेट होता है बढ़िया बच्चों का, ठीक है। बच्चों में आपस में चर्चा करवाएं, मतलब बच्चों में क्या करवाएं भैया, कम्युनिकेशन, ठीक है, कम्युनिकेशन, बच्चों में कम्युनिकेट करवाएं आपस में, ठीक है। जितना बच्चा आपस में कम्युनिकेट करेगा उतना बढ़िया होगा। जैसे आजकल के बच्चों में दिखता है कि बच्चों में हेजिटेशन बहुत ज़्यादा होती है, यही कारण है कि बच्चों ने आपस में बात करना ही नहीं चाहा शुरू में, ठीक है। हर एक काम के लिए वो करते हैं, परेशान होते हैं कि यार मैं इससे बात नहीं कर पाऊंगा, मैं इससे बात नहीं कर पाऊंगा। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपकी है, ठीक है। बच्चों को अवसर देना चाहिए भाई, अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए उन्हें किसी भी चीज़ की। अगर ऑप्शन में आपसे कहता है कि बच्चों को इस चीज़ का अवसर देना चाहिए तो ये बात बिल्कुल राइट होगी। ये टैग वर्ड आप लिख लीजिएगा कहीं भी आपके पन्ने पर, जहाँ भी आप पढ़ाई करते हो सामने लगा लीजिएगा अपनी बॉल पर। ये टैग वर्ड आपके CTET में बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं, ठीक है। ये CTET में बहुत ज़्यादा काम आने वाली चीज़ है आपकी टैग वर्ड। बच्चे का क्या है, अर्थपूर्ण, किसी भी चीज का अर्थ निकालना चाहिए भाई, ठीक है, अर्थपूर्ण चीज होनी चाहिए, कारण का पता लगाना चाहिए। एक्शन मतलब होता है दोस्तों गतिविधि, ठीक है। ये सभी क्या है आपके पॉजिटिव टैग वर्ड हैं। ये अगर आते हैं तो आपका ऑप्शन कैसा होगा भैया, राइट होगा। अच्छा, नेगेटिव टैग वर्ड फिर क्या होंगे, जैसे यहाँ पर लिखा है मैंने हतोत्साहित। बच्चे को कभी भी हतोत्साहित मतलब होता है मेरे दोस्त डिमोटिवेट। बच्चे को कभी भी डिमोटिवेट नहीं करना चाहिए कि जा तुझसे काम ये नहीं होगा, तू ये होमवर्क नहीं कर सकता, तो ये क्वेश्चन नहीं कर सकता, तो ये सभी काम क्या है भाई, हतोत्साहित मतलब डिमोटिवेट वाले हैं। तो छोटे बच्चों को कभी भी डिमोटिवेट नहीं करना चाहिए। ये ऑप्शन बिल्कुल आपका रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। बच्चे को कभी भी सजा नहीं देनी है, ठीक है। बच्चे को कभी भी दंड नहीं देना है, बच्चे को कभी भी चीज़ों को रटाना नहीं है, कठोरता के साथ बात नहीं करनी है, केवल नहीं आना चाहिए आपका, ठीक है। केवल यही बच्चा कर सकता है। जैसे आमिर खान की एक मूवी थी गजनी, उसमें वो कहता है कि ये मैं काम कर सकता हूँ, ये क्या हुआ मेरा कॉन्फिडेंस, और ये काम सिर्फ मैं ही कर सकता हूं, तो ये मेरा क्या हुआ ओवर कॉन्फिडेंस। तो यही बात यहां पर है, केवल वाली बात यहां पर गलत होती है, ठीक है। मात्र मैं ही, देखिए ये वाली बात भी क्या होती है आपकी, गलत होती है, ठीक है। बच्चों को व्याकरण से नहीं समझाना है, छोटे बच्चों को व्याकरण नहीं समझ में आती है, बच्चों को मारना कूटना भाई बिल्कुल नहीं है। ये सभी क्या है आपके, ये सभी नेगेटिव वर्ड हैं। अगर ये सभी आपके क्वेश्चन में किसी भी ऑप्शन में अगर आपको दिखता है तो बिल्कुल आप गलत कर कर आगे बढ़ जाइएगा। ये चीज़ वो है जो आपके नंबर में इंप्रूवमेंट करवा देती है, और बहुत से टीचर्स ने बताई भी होगी आपको, नहीं पता थी तो आप लिख लीजिएगा। और ये दोस्तों जो था आपका सिलेबस था।
अच्छा, एक बात मैं और कह दूं, अगर आप सोच रहे हैं कि बगैर पेडागोजी के हम CTET क्वालिफाई कर लें, तो बगैर पेडागोजी के आप CTET क्वालिफाई नहीं कर सकते। देखिए 30 नंबर की तो सीडीपी यहाँ पर, ठीक है, हिंदी 30 नंबर की, जिसमें से 15 नंबर का तो आपका कंटेंट होता है और इसमें 15 नंबर की ही आपकी क्या होती है, पेडागोजी। मतलब आप अपने सब्जेक्ट को बच्चों को किस प्रकार से समझाएंगे, ठीक है, ये ही आपकी क्या होती है, पेडागोजी, मतलब एक तरीके से चीज़ों को समझाना मेरे दोस्त, ठीक है। इंग्लिश की बात करते हैं, लैंग्वेज 2, तो ये 30 नंबर की, इसमें भी 15 की कंटेंट होता है और 15 की पेडागोजी। ईवीएस में भी 30 नंबर की, 15 का कंटेंट, 15 की पेडागोजी। अगर ईवीएस के नोट्स मेरे भाई किसी को चाहिए हो तो एप्लीकेशन का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, सभी लोग जाकर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। ईवीएस के नोट्स मैंने बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए डलवा दिए हैं। आपको ज्योग्राफी वगैरह भी मिल जाएगी, जो पेपर 2 के देख रहे हैं, हिस्ट्री वगैरह भी मिल जाएगी, तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स आपको मिल जाएंगे हमारे एप्लीकेशन पर। जाकर फ्री मटेरियल में जाएंगे तो फ्री मटेरियल में जाकर आपको ईवीएस के नोट्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। नीचे कमेंट में भी मैंने लिंक दिया है एप्लीकेशन का, सभी लोग जाकर हमारी ऑफिशियल एप्लीकेशन को जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ईवीएस में बता दिया 15 15 का और मैथ भी 15 का कंटेंट, 15 की पेडागोजी। तो ये था आपका सिलेबस, डेढ़ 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 सौ। और ये पेपर आपका कैसा होना है, ऑफलाइन मोड में आपका ये पेपर होना है, सभी को पता है। तो जितने भी मैंने ये आपको टैग वर्ड बताए हैं, ये सभी टैग वर्ड आप लिख लीजिए मेरे भाई। बाकी जितनी चीज़ें मैंने ये आपको बताई हैं कि बच्चों को मारना नहीं है, बच्चों को रिस्पेक्ट करनी है, बच्चों को कुछ भी रटाना नहीं है, पॉजिटिव ऑप्शन मैक्सिमम टाइम पर आपका ठीक होता है, टैग वर्ड्स से हम कैसे पता लगाएंगे वो टैग वर्ड मैंने आपको यहाँ बता दिए। अब अगर किसी को भी कोई दिक्कत बची हो तो वो कमेंट कर सकता है, उसकी कमेंट का रिप्लाई मैं कर दूंगा, ठीक है। बाकी यही चीज़ थी जो आपको याद रखनी है CTET में, और 2023 में आपका निश्चित ही दोस्तों अच्छी तरीके से क्वालिफाई आपका CTET EXAM हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।